नमस्कार, NewsClick और इंडियन राइटर्स फोरम के साझा कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे बीच संजय जोशी जी मौजूद हैं। संजय जोशी जी प्रतिरोध के सिनेमा के संयोजक हैं और लगातार पिछले कई सालों से अनेक शहरों में वो जो प्रतिरोध का सिनेमा है, ऑल्टरनेटिव वॉइसेस हैं, उसको लगातार लोगों के बीच ले जाते रहे हैं। संजय जी, NewsClick में आपका स्वागत है।
शुक्रिया प्रांजल।
पहला सवाल उदयपुर फिल्म फेस्टिवल पर कि वहाँ पे एबीवीपी ने लगातार आपके फिल्म फेस्टिवल पर सवाल उठाए, प्रशासन ने कई रोड़े अटकाए, फिर भी आपने वो फिल्म फेस्टिवल किया, आ, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
चौदह अक्टूबर को हम लोगों को चौथा उदयपुर फिल्म फेस्टिवल करना था और जैसा कि आपने बताया अभी कि हम लोग कई सालों से ये फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं और उसी तरह से हमने उदयपुर में 2013 में शुरू किया था। उदयपुर के बारे में सबसे जो ख़ास बात है हमारे चैप्टर के लिए, सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस के लिए, कि वहाँ हमारी सबसे यंग टीम है। तो जैसा कि हम और जगह भी चाहते हैं, उदयपुर एक तरह का गोरखपुर और कलकत्ता के साथ साथ एक हमारा अच्छा मॉडल है कि हम खाली साल में एक इवेंट नहीं करते, हम साल भर स्क्रीनिंग्स करते हैं। वहाँ मोहल्ला स्क्रीनिंग करी, बच्चों के लिए एक बाल रंग बनाया, मंथली स्क्रीनिंग करी। तो इसलिए जब एबीवीपी ने राजस्थान एग्रीकल्चर कॉलेज के वीसी को, यूनिवर्सिटी के वीसी को ये मेमोरेंडम दिया कि ये लोग फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं और इससे सामाजिक अशांति होगी, तो ये हमारे लिए बड़ा चौंकाने वाला था। हालांकि इसके लिए हम हमको लग रहा था ऐसा कुछ होगा। और मेन उसमें कारण क्या था, उन्होंने जो लिखा उसमें लिखा कि ये जो रोहित वेमुला को जो ये डेडिकेट कर रहे हैं, इससे सामाजिक अशांति होगी। तो सवाल ये है कि भाई रोहित वेमुला की आवाज़ को ना तो आप हैदराबाद में दबा पाए, ना आप किसी दूसरे हिस्से में दबा पाए, तो आप उदयपुर में कैसे दबा पाओगे? और हम लोग ने क्या किया था कि जो फेस्टिवल किया उसमें हमने लिखा कि रोहित वेमुला और डेल्टा मेघवाल के लिए न्याय के समर्थन में। डेल्टा मेघवाल एक दलित मेधावी लड़की थी जिसकी रेप करके हत्या हुई, और एक तरह से जो हमारे उदयपुर फिल्म सोसाइटी से जुड़े हुए लोग थे, ख़ास तौर पे प्रज्ञा जोशी जो पीएससीएल की एक्टिविस्ट हैं, इन लोगों ने इस मामले को दोबारा से उठाया था और इसको जब हम डेडिकेट कर रहे थे तो मामला फिर से बनना था। जैसे ही शहर में पोस्टर लगे हैं वैसे ही ये मोबिलाइजेशन शुरू हुआ। लेकिन जो चार साल से आप काम कर रहे थे और आप इवेंट मैनेजर की तरह काम नहीं कर रहे थे, आप लोगों के बीच में काम कर रहे, धीरे धीरे काम कर रहे थे, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पचास, पच्चीस, तो उसकी वजह से हमें अल्टरनेट वेन्यू मिल गया और हमने वैसे ही किया। और ये हमारे लिए और पूरी प्रगतिशील बिरादरी के लिए एक बड़ी खुशी की बात थी कि हमने तमाम उनके एडमिनिस्ट्रेशन उनका है, पुलिस उनकी है, आ, सब कुछ उनका है, उसके बावजूद हमने फेस्टिवल किया।
जहाँ तक मुझे याद है और मैंने जैसा पेपरों में पढ़ा है कि प्रशासन आपसे कह रहा था कि आप इस फिल्म फेस्टिवल को ही रद्द कर दीजिए।
जी। आ, प्रशासन नहीं, प्रशासन तो ये भी कह रहा था कि ठीक है आप, हम आपको वो करने देंगे, आप करिए, जो पुलिस कह रही थी, लेकिन हमने कहा लिखित में दीजिए कि आप हमारी इसकी गारंटी करेंगे कि कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि जो कैंसिल हुआ है वो बहुत इलॉजिकल है ना। आप किसी सोशल थीम पर फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं और सोशल थीम पर फिल्म फेस्टिवल करना कोई बुरी बात तो नहीं है, और जब हम उसी सोशल थीम पे ही फिल्म फेस्टिवल करते हैं तो ये मतलब कोई लॉजिक नहीं था उसको कैंसिल करने का, और आप 12 घंटे पहले कैंसिल कर रहे हैं। मतलब ये पूरी एक तरह की साजिश थी कि इनका फेस्टिवल बंद करवा दिया जाए।
संजय जी, ये जो आपने थीम चुना रोहित वेमुला और डेल्टा मेघवाल के न्याय के लिए, इसको चुनने की वजह क्या थी?
हम्म। नहीं देखिए, ये कोई नई बात नहीं है। मतलब अगर आप सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस के फेस्टिवल्स के ब्रोशर को पलटेंगे तो हर फेस्टिवल कोई एक थीम लेता है। आम तौर पे साल की जो सबसे प्रोमिनेंट थीम, थीम होती है वही अलग-अलग फेस्टिवल में दोहराई जाती है। हम्म, कलकत्ता में होगा तो थोड़ा अलग तरीके से पैकेजिंग होगी, वहाँ की लोकल चीज़ों को समेटा जाएगा। तो मुझे लगता है कि पिछले साल का, इस साल का जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो पूरा जो नया तरह का दलित मूवमेंट जो हो रहा है वो एक बहुत बड़ा मुद्दा है। और ना सिर्फ वो मूवमेंट हो रहा है बल्कि लिटरेचर भी आ रहा है, फिल्में भी बन रही हैं, एक पूरा पूरा फिनोमेना दलित कैमरा का है, सैराट है, हाँ, उसके पहले थोड़े दिनों पहले अन्य घोड़े दा दान है, फेंडरी है, अभी सुब्रत कुमार साहू ने उड़ीसा पे एक फिल्म बनाई है। तो अगर आप उसको इग्नोर करते हैं तो फिर क्या होगा कि फिर एक तरह का फिल्म अप्रिसिएशन होगा, जो फिल्म इंस्टीट्यूट कर ही रहा है, नेशनल फिल्म आर्काइव कर ही रहा है, बहुत सारे क्लब्स कर रहे हैं। तो if you are a club, अगर आप क्लब हैं तब तो आप कुछ भी करते रहिए। अगर आप क्लब नहीं हैं, अगर आप मानते हैं कि आप सोशल चर्निंग में कहीं आपकी भी भूमिका है, तब मुझे लगता है कि हम रोहित वेमुला के मामले को नहीं चुनते तो क्या चुनते।
तो ये जो पूरे फिल्म फेस्टिवल आपने उदयपुर में किया, इसमें किस तरीके की फिल्में आपने दिखाई, क्या उस पर कुछ डिस्कशंस भी हुए, कैसा पार्टिसिपेशन रहा लोगों का?
बहुत अच्छा रहा इस लिहाज से कि एक तो ये बात है कि आम लोगों का पार्टिसिपेशन कम हुआ, लगभग 30-40% कम हुआ। कारण एक तो अखबारों में खबर आ गई थी तो लोग डर के कारण नहीं आए। दूसरी बात है कि जो हम पोस्टर लगाते हैं पूरे शहर में, जो आम आदमी आता है वो नहीं आया क्योंकि वेन्यू चेंज हो गया। अब हमारे पास इतना रिसोर्स नहीं था कि हम हर जगह दोबारा नए पोस्टर्स लगाएं। लेकिन हम लोगों ने इस बार पंजाब से सैमुअल जॉन को बुलाया था, जो अन्य घोड़ादान के लीड एक्टर हैं और पूरा एक थिएटर प्रैक्टिस कर रहे हैं पंजाब में। महाराष्ट्र से पुणे से हमने अतुल पेठे को बुलाया था, जिन्होंने कचरा व्यू फिल्म बनाई और सत्यशोधक नाटक किया। उड़ीसा से हमने सुब्रत कुमार साहू को बुलाया था, जिन्होंने बोलांगीर ज़िले में जो एक नई तरह का दलित ओबीसी और माइनॉरिटीज़ का जो एक पूरा फॉर्मेशन बन रहा है अगेंस्ट ब्राह्मण्स, जिन्होंने उनकी स्थानीय देवी को ही अडॉप्ट को ऑप्ट कर लिया, उनको बुलाया। तो इससे क्या हुआ कि उदयपुर के लोगों को इच्छापुर उड़ीसा में जो कुछ घट रहा है, फिर हमने ऊना समिति से जयेश सोलंकी को बुलाया। तो ये ईस्ट का, वेस्ट का, पंजाब का, ये सारे जो पूरे इलाकों में, अच्छा फिर हमने इसके डेल्टा मेघवाल के पिता को बुलाया, महेंद्रा राम जी को। तो अच्छी तरीके से दलित डिस्कोर्स हुआ और कम से कम मैं ये कहूँगा कि हमारी जो 40-50 लोगों की यंग टीम थी उसने वो सबसे ज़्यादा लाभान्वित हुई। दूसरी बात क्या थी कि हमने हॉल के बाहर बुक फेयर लगाया था। बुक फेयर में हमने एक पूरा सेक्शन जो है नवान्या की किताबों का रखा था, जिसको लड़के पढ़ रहे थे, पलट रहे थे, और बहुत सारी किताबें एकलव्य की भी थी। तो सिर्फ डिस्कोर्स अंदर नहीं हो रहा था, डिस्कोर्स बाहर भी हो रहा था।
बाहर भी चाह संजय जी थोड़ा पास्ट में जाते हैं।
हम्म।
ये प्रतिरोध का सिनेमा बनाने के पीछे वजह क्या थी, कब शुरू किया आपने इसे?
2006 में ये गोरखपुर से शुरू हुआ और उससे पहले 2005 में सितंबर के महीने में जन संस्कृति मंच की यूपी यूनिट ने अपना एक्सटेंशन करने के लिए अलग अलग फॉर्म्स को लिया। तो उस मीटिंग में मैं भी शामिल हुआ था, मैं भी इनवाइटेड था। तो ये हुआ कि मैंने कहा कि भाई हम लोग को एक सिनेमा का अलग तरह का फेस्टिवल करना चाहिए। उसी में डिसाइड हुआ कि अलग किस तरह का होगा। तो अलग ये होगा कि ये हमारा फेस्टिवल जो है बेसिकली जो पीपल्स स्ट्रगल है उनको फोकस करेगा, उनको महत्व देगा। चूँकि जसम की ये पुरानी ही पॉलिसी थी कि वो पीपल्स फंडिंग में चलता था, इसलिए वो एक बहुत नेचुरल ही हमने पीपल्स फंडिंग का मॉडल अपनाया। पीपल्स फंडिंग का मॉडल अपनाने से ही हमारे बहुत तरह की चीज़ें, हमारी लाइन लेंथ ठीक रही। मतलब ये रहा कि हम लोगों ने अभी उदयपुर फिल्म फेस्टिवल मिला के करीब सत्तावन बड़े फिल्म फेस्टिवल कर लिए हैं और कभी हमने कोई फंडिंग नहीं ली।
केवल फिल्म फेस्टिवल आयोजन करवाने के अलावा क्या सिनेमा of resistance film produce भी कर रहा है या फिल्में बना भी रहा है पीपल्स मूवमेंट पे?
हम लोगों ने ये बहुत समय तक लोगों से कहा कि अभी आप इस चक्कर में मत पड़िए <laughs> क्योंकि you are not a film making agency, you मतलब we are not trained film maker, there are very few film makers among us जो ट्रेंड फिल्म मेकर हैं। और जो ट्रेंड फिल्म, जैसे मेरा जैसा आदमी, मैं भी फिल्म नहीं बना रहा हूँ, तो बहुत समय हो गया फिल्म बनाते हुए, इसलिए मैं उतना अच्छा फिल्म मेकर नहीं रह गया हूँ। लेकिन अब हो क्या रहा है कि जब हम कोई फिल्म दिखाते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने गाड़ी लोहरदगा मेल फिल्म दिखाई गोरखपुर में या सलेमपुर में दिखाई देवरिया में, वहाँ एक बरहजिया ट्रेन चलती है, तो लोगों को ये जरूर लग रहा है कि यार जब इस विषय पे फिल्म बन सकती है लोहरदगा मेल पे, तो हमारी बरहजिया ट्रेन पे क्यों नहीं होगी। दूसरा ये है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी सस्ती हुई है और हम लोगों ने अपने फेस्टिवल में कभी भी जॉनर का या टाइम लिमिट का कोई पैरामीटर नहीं रखा। हमने नकुल की जो फिल्म है मुजफ्फरनगर बाकी है, उसका हमने रॉ फुटेज भी दिखाया, रफ कट दिखाया हमने, क्योंकि अगर ये इंपॉर्टेंट है तो दिखाओ। तब लोगों को ये लगा कि हाँ वो भी फिल्म बना सकते हैं, कच्ची पक्की जैसी बना सकते हैं। और दूसरी बात है कि उनकी बनाई हुई फिल्मों को कोई दिखाने की जगह है। <laughs> सबसे बड़ी बात है कोई नहीं दिखाएगा, सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस दिखाएगा, क्योंकि वो उनका अपना फेस्टिवल है।
दूसरा ये है कि ये ज़रूर हो रहा है कि जहां आप फेस्टिवल करते हैं वहाँ की लोकल नीड पे प्रेशर होता है। तो उस प्रेशर के तहत हम लोगों ने चार पांच फिल्में बनाई जो सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस ने प्रोड्यूस करी, जिसमें बड़ा मज़ेदार उसका एक कहानी यह है कि गोरखपुर जोन में इनकेफ्लाइटिस बीमारी है, जापानीज़ इनकेफ्लाइटिस, उससे सरकारी आंकड़ों के हिसाब से तीस साल में अठारह हज़ार बच्चे मर चुके हैं। तो ये हुआ कि भाई इनकेफ्लाइटिस फिल्म बननी चाहिए, तो हम लोगों ने एक छोटी फिल्म बनाई, मैंने ही बनाई, डायरी नुमा फिल्म बनाई, सत्रह अठारह मिनट की, और डिटेल फिल्म भी नहीं है, तो वो फिल्म बनी। अब वो एकमात्र फिल्म है जो तमाम जिसका एनजीओ इस्तेमाल करते हैं, दूसरे लोग इस्तेमाल करते हैं। शायद उस फिल्म का प्रभाव रहा होगा, या ये जो इनिशिएशन किया गोरखपुर इलाके में जो एम्स का इनिशिएशन हुआ है, उसकी वजह गोरखपुर फिल्म सोसाइटी के सामने या सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस सामने इनकेफ्लाइटिस पे फिल्म बनाने की ज़रूरत है। तो और उस पूरे एम्स के मूवमेंट में भी फिल्म सोसाइटी के लोग हैं। तो इस तरह से अलग अलग जगह पर, जैसे एक वहाँ पर फिल्म बनी, एक फिल्म मिताली विश्वास ने बनाई इस पर बंगाल में जो रेप वगैरह हुए, हम्म, और एक फिल्म अभी सौरभ ने बनाई अग्निशिखा नाम से, दो छोटी फिल्में नैनीताल फिल्म सोसाइटी ने बनाई गिरदा के ऊपर और निर्मल पांडे के ऊपर, उनको हम ट्रिब्यूट कर रहे थे। लेकिन अभी भी मुझे ये लगता है कि सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस इनिशिएटिव को फिल्म दिखाने में ज़्यादा महत्व देना चाहिए, क्योंकि हम फिल्म मेकिंग की एजेंसी नहीं है, उसमें ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। और दूसरी बात है कि अगर हम फिल्म मेकर को इश्यूज़ के बारे में एजिटेट कर दें तो हमारा ज़्यादा बड़ा काम है, बजाय हम खुद फिल्म मेकर बनने, ख़राब फिल्म मेकर बन जाएं, इसके बजाय हम अच्छी तरीके से उनको बता दें कि भाई देखिए आपकी फिल्म में ये प्रॉब्लम है, तो ये काम हम लोग कर रहे हैं।
संजय जी, आपने बताया कि पीपल्स फंडिंग से ये पूरा मूवमेंट चल रहा है, तो फंडिंग के बारे में तो बात हो गई, पर with in सिनेमा of resistance क्या मॉडल है फंक्शनिंग का, डिसीजन मेकिंग का क्या मॉडल है, या कोई कलेक्टिव बॉडी है जो डिसीजन लेती है कि कहाँ फिल्म करना है, कैसे करना है, क्या दिखाना है, क्या नहीं दिखाना है?
राइट। देखिए, बहुत सिंपल मॉडल है, टू टायर मॉडल है। एक तो नेशनल बॉडी है, नेशनल एग्जीक्यूटिव हैं, ग्यारह लोग हैं, वो सबसे सुप्रीम बॉडी है जो दो साल में साल में एक बार बैठती है और डिसाइड करती है कि हमें क्या करना है, कहाँ गड़बड़ कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। दूसरा है लोकल बॉडी है, तो लोकल चैप्टर अपनी नीड के हिसाब से कहता है कि जैसे आ, हम फेस्टिवल करना चाहते हैं और हमारी लोकल नीड ये है, तो इसलिए आप देखेंगे कि कलकत्ता पीपुल्स फिल्म कलेक्टिव का क्यूरेशन उदयपुर से अलग होगा, उदयपुर का आजमगढ़ से अलग होगा। हम चाहें तो जैसे हम जैसे इस बार हमारी ये मंशा है कि हम ये दलित थीम को हम पूरे साल इंट्रोड्यूस करें, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि चैप्टर पूरा पूरा करे, वो उसका फोर्टी परसेंट रख लेगा, सिक्सटी परसेंट रख लेगा। तो तो सेंट्रल टीम और लोकल चैप्टर मिलके काम करते हैं और सेंट्रल टीम पूरी मदद करती है लोकल टीम को आ, फिल्में दिलाने में, क्यूरेशन मदद करती है, लेकिन ऊपर से कोई लाइन नहीं थोपती है। लेकिन ये है कि लाइन को जहाँ लगता है गलत हो रहा है तो वहाँ बहस करती है। तो कई बार बहसें हुई हैं, कई बार ये हुआ कि नहीं नहीं करेंगे, आप नहीं मान रहे हो, हम नहीं आपसे राजी हैं, तो ठीक है नहीं करते हैं, बंद करते हैं, फिर समझाया गया। और दूसरा ये है कि चूँकि किसी तरह का पैसा इन्वॉल्व नहीं है इसलिए कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है।
तो संजय जी, एक साल पहले नकुल सिंह साहनी की फिल्म मुजफ्फरनगर बाकी है, किरोड़ीमल कॉलेज में एबीवीपी के लोगों ने उस पर हमला किया और सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस ने ऑल इंडिया स्क्रीनिंग का कॉल दिया। लगातार ये हमले जो हैं बढ़ते ही जा रहे हैं, कम नहीं हो रहे हैं। तो आगे का रास्ता आपको क्या नज़र आ रहा है? क्योंकि कला जो है एक बहुत महत्वपूर्ण माध्यम है लोगों तक बात पहुंचाने की, राजनीति न केवल राजनीति पहुंचाने का पर जो लोगों के मुद्दे हैं उसे भी उठाने का, तो इसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ये मतलब अभी जिस तरह का पॉलिटिकल सिचुएशन है या संरचना है, तो उसमें तो किसी भी तरह का कोई भी एक्ट मुश्किल हो रहा है। मतलब फिल्म दिखाना हो, कविता पढ़ना हो, लिखना हो, वो पेरुमल मुरुगन ने तो कहा कि Writer is dead.
The writer is dead.
तो और दूसरी तरफ ये है कि नॉर्थ इंडिया में पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी आपको नहीं मिल रहा है। तो मुझे ये लगता है कि आपको आ, मतलब एक अलग तरह की आ, एक तो लोगों पर भरोसा करना होगा ज़्यादा से ज़्यादा, और आपको इवेंट की बजाय उसको वायरल करना पड़ेगा, है ना। कोई भी सरकार, कोई भी एजेंसी मतलब आपके घर में आके तो नहीं रोक सकती है, आपकी छतों में तो इतनी तो सरकार के पास इतने लोग नहीं हैं। हम्म तो मुझे लगता है कि आने वाले दिन जो हैं और मुश्किल वाले होंगे इवेंट के लिहाज से। और दूसरा ये है कि ये रेजिस्टेंस कोई थम भी नहीं रहा है, है ना। मतलब नकुल सिंह साहनी वाला ही जो वाकया है, एक अगस्त को हुआ था 2015 को, और 25 अगस्त को हमने कॉल किया था। 24 दिन के अंदर में इसी भारत सरकार के कुरियर सर्विस, इसी भारत का स्पीड पोस्ट, हम्म, और ये टेलीफोन सर्विस का इस्तेमाल करते हुए हम लोगों ने साठ शहरों में सत्तर स्क्रीनिंग करी। और मेरे पास तो पूरी इसकी एक्सेल शीट है, और करीब करीब मुझे लगता है साठ से अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार के लोगों ने देखा फिल्म। तो कई बार लोग पूछते हैं क्या होगा इससे, ये आप लोग कर रहे हैं इंडिपेंडेंट फेस्टिवल, इससे क्या होता है। पहले मुझे भी लगता था कि खाली हम एनुअल कर पाते हैं कई जगहों पर। मुझे लगता है आप एनुअल कर रहे हैं, मंथली स्क्रीनिंग कर रहे हैं, जो भी कुछ कर पा रहे हैं, एक स्क्रीनिंग कर रहे हैं, आधी स्क्रीनिंग कर रहे हैं, हॉल में साउंड अच्छा है या नहीं है, हाँ आप कर पा रहे हैं, कोई नई तरह की बात कह रहे हैं, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. और कोई नई तरह की बात, कोई ईमानदार बात आप लोगों के पैसे से कह रहे हैं, वो उससे और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
शुक्रिया संजय जी बात करने के लिए, और उम्मीद करते हैं कि जैसे जैसे ये प्रतिरोध का सिनेमा आगे बढ़ेगा हम लगातार ऐसे मुद्दों पे आपसे बात करते रहेंगे। धन्यवाद।